नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल VISHNU A.T.P में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज हम सीखने वाले हैं dictionary देखना। जी हाँ, dictionary देखना का मतलब ये होता है कि हम dictionary में से कोई भी english का वर्ड यदि हम कहीं पे देख रहे हैं या फिर हमें स्पेलिंग पता है, नहीं पता, कहीं पे लिखा हुआ है, तो फिर हमें उसे dictionary में से ढूंढना है कि ये जो वर्ड लिखा हुआ है ये वर्ड का जो एक्चुअल मीनिंग क्या है, उसका उच्चारण कैसे करना है। तो हम कोई भी dictionary ले सकते हैं जो थोड़ा सा रिलायबल हो, जिस पर हम भरोसा कर सकें। तो ज़्यादातर तो हम ये ऑक्सफोर्ड जो english से हिंदी मेरे पास है, मतलब पापा जी का है ये, पापा जी हमेशा इसे यूज़ करते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, आप लोग को समझाने के लिए इसे मैं यहाँ पे पापा से भी लेके आया हूँ, अभी उन्हें तुरंत वापस भी कर दूंगा। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि हम कैसे इसे ढूंढते हैं। ये आप देखेंगे पच्चीस आठ दो हज़ार चार की dictionary है, पापा जी के पास रखी हुई थी। तो इसका सरल तरीका हम देखने वाले हैं कि कैसे हम ढूंढें। बहुत से लोग क्या करते हैं, जैसे देखिए अमंग लिखा हुआ है, अब वो सीधा क्या करते हैं, ए से अब सीधे स्टार्ट कर देते हैं ढूंढना कि अमंग कहाँ पे लिखा होगा, अमंग कहाँ पे लिखा होगा, अमंग कहाँ पे लिखा होगा। तो वही मैं बताने वाला हूँ कि इसका शॉर्ट तरीका क्या है। गाइड लिखा हुआ है तो फिर वो सीधा जाते जाते या फिर जी में भी चले गए, उसके बाद भी वो जाके वहाँ पे ढूंढते हैं आगे होगा कि पीछे होगा, उन्हें कुछ अंदाज़ा नहीं होता और बहुत अपना समय वहाँ पे वो बर्बाद कर देते हैं। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं कि dictionary हम कैसे देखें, समय कैसे बचाएं और सही इसका तरीका क्या है। तो सबसे पहले कर दिए video को लाइक, स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं, पहला वर्ड है जो english का पहला शब्द है वो है अमंग। अब ये तो मैं पढ़ लेता हूँ इसलिए मैं आपको पढ़ के बता रहा हूँ, यदि आपको नहीं आता, लिखा हुआ ए एम ओ एन जी। अब आपको इसका यहाँ dictionary में से खोजना है। तो सबसे पहले आप पहला देखेंगे, पहला लेटर जो लिखा हुआ है वो लिखा हुआ है ए। तो आपको पता है सबसे पहले ए, तो a to z आपको तो आता है, A B C D F G H, तो आपको पता है ए पहले आता है। तो सीधी सी बात है, आप सबसे पहले ए वाला निकालेंगे। तो आप यहाँ पे जाएंगे ए में, हमने की स्टार्ट किया, यहाँ पे देखिए ए में चले गए, यहाँ पे इस प्रकार से बना हुआ होगा। और कई जगह आप साइड में कटिंग वाला भी आता है आजकल, ए बी सी डी नया dictionary में। तो ए में हम चले गए। उसके बाद हम देखते हैं ए में जाने के बाद यहाँ पे ए के बाद लिखा हुआ है एम, तो हम यहाँ पे सबसे पहले देखते हैं ए के बाद ये बी वाला शुरू हुआ है, तो हमें इससे बिल्कुल ये पेज छोड़ दीजिए आप, ठीक है। आगे बढ़िए, ए के बाद यहाँ पे सी लिखा हुआ है, ए के बाद सी, तो हमें तो ए के बाद एम वाला चाहिए, तो आप सी वाले में मत जाइए। अब आप बताइए ए के बाद जो सी लिखा हुआ है, तो ये जो सी है एम के पहले आता है कि बाद आता है? तो आपको पता है सी तो पहले आता है, ए बी सी डी है ना, उसके बाद बाद में आपका एम आता है। तो आपको पता है ये हम जो एम वाला है, ए के बाद जो एम वाला है इसके बाद आएगा। आपको तरीका बता रहा हूँ, ये नहीं कि आप यहीं पे ढूंढते रह जाए। अब आपको पता है बाद में आने वाला है, फिर आप पेज थोड़ा सा पलटा दीजिए, अब आप यहाँ पे देखेंगे कि ए के बाद जी वाला शुरू हो गया है, लेकिन आपको पता है कि जो जी वाला है ए के बाद यानी जो जी आता है तो जी एम के पहले आता है। अभी भी हमें क्या करना है, परेशान नहीं होना है, नहीं तो आप देखेंगे वाले पेज में नहीं है, फिर पीछे पलटा है, आपको पीछे नहीं पलटाना, आपको पता है कि हमें आगे जाना है क्योंकि जी के बाद ही एम आता है। हम फिर पलटा लिए, हम यहाँ पे देख लेते हैं एल आ गया। अब आप थोड़ा नज़दीक आ गए, जी एल के बाद एम आता है, तो थोड़ा सा अब यहाँ से आप ध्यान देंगे कि एम कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ठीक। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ए के बाद एम स्टार्ट हो रहा है, लेकिन अब यहाँ पर भी आपको तरीका बता रहा हूँ, यही तरीका होता है, आप आराम से इसे जान सकते हैं। ए एम तो आपको मिल गया है, लेकिन इसके बाद ए एम के बाद ए एम तो आपको मिल गया है, इसके बाद ओ आ रहा है, ए एम के बाद क्या आ रहा है, ओ आ रहा है। तो अब आप देखिए ए एम के बाद क्या लिखा हुआ है, पी लिखा हुआ है, ए एम के बाद पी लिखा हुआ है। तो अब आप बताइए पी जो है ये जो ओ के बाद आता है कि पहले आता है, तो यहाँ पे आप ध्यान देंगे कि पी है, पी के पहले ओ आता है, O P, O P Q R S T, तो ओ है ना, ओ पहले आता है। तो अब आप इसके आगे मत बढ़िए, आपको पता है ओ तो पहले आता है, तो ए एम ओ देखना है तो ए एम पी के पहले देखना है। अब आप पीछे जाते जाएंगे, अब आपको यहाँ पे मिल गया ए एम ओ, यहाँ पे आपको क्लियर, यहाँ पे ए एम ओ आपको दिख रहा है। अब आपको ए एम ओ मिल गया। अब यहाँ पे देख सकते हैं उसके बाद एन लिखा हुआ है। ये आपको कठिन नहीं बता रहा हूँ, आप देख के आपको लग रहा होगा अब कितना, कितना ज़्यादा कंफ्यूजन है, कोई कंफ्यूजन नहीं है, बहुत ही सरल तरीका है। एक बार आपको यहाँ पे परेशानी होगी, परेशानी होगी मतलब थोड़ा सा समय लगेगा, उसके बाद आपको आसानी हो जाएगी। अच्छा ये तरीका ढूंढने का, फिर आप कोई से भी ढूंढ सकते हैं, बहुत सारा बताऊंगा आपको। अब यहाँ पे देखेंगे ओ यहाँ तक तो मिल गया। अब आप देखते हैं एन, तो अब ए एम ओ तक तो मिल गया, एन तो यहाँ पे आर लिखा हुआ है। अब आप बताइए आर तो पहले आता है, तो आप सीधा सीधा पीछे जाते जाइए, आप यहाँ पे पीछे जाते जाएंगे इस प्रकार से। तो आप आपको यहाँ पे देखते हैं, आप थोड़ा सा इस प्रकार से रख देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। अब आप सीधा पीछे जाइए तो ए एम ओ आपको मिल गया है यहाँ पे, उसके बाद यहाँ पे एन आ रहा है, तो यहाँ पर भी देखिए ए एम ओ और एन आपको मिल गया है। चाहे तो यहाँ पे भी मिल सकता है ए एम ओ आर, तो आर के पहले ही ए एम जो एन आता है, तो यहाँ पे आप देखिए ए एम ओ एन, तो यहाँ पे देखिए ए एम ओ एन मिल गया, उसके बाद जी भी मिल गया, हाँ ये तो अमंग आपका मिल गया है। हो सकता है और भी ए एम ओ एन से बहुत सारे स्पेलिंग हो, कई डिक्शनरी में और बहुत सारे मोटे रहते हैं, बहुत सारे दिए होते हैं, तो भी कोई परेशानी नहीं है, ए एम ओ एन मिल जाएगा। फिर आप वहाँ पे पीछे जाएंगे, जी आपको वहाँ पे मिल जाएगा, आगे होगा तो आगे मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ए एम ओ एन जी, तो ए एम ओ एन जी। अब यहाँ पे क्या फ़ायदा होता है, यहाँ पे देखिए हिंदी में उच्चारण भी इसका लिखा हुआ था, यहाँ पे लिखा हुआ अमंग, इसे अंगा पढ़ते हैं, अंगा जो पढ़ते हैं तो अमंग, इसे हम अमंग पढ़ते हैं, अमोंग नहीं पढ़ेंगे, तो लिखा हुआ है अमंग। तो अमंग का यहाँ पे मतलब होता है, यहाँ पे देख सकते हैं घिरा हुआ या फिर बीच में, ठीक है। यहाँ पे कुछ उदाहरण भी दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल दिखा है, she works among the पुअर, वह गरीबों के बीच काम करती है, ठीक है। इस प्रकार से भी यहाँ पे आ जाएगा। तो देखिए इस प्रकार से आपको ढूंढना है और दो चार यहाँ पे ढूंढते हैं, जल्दी से आपका वीडियो यहाँ पे खत्म हो जाएगा। बस आपको ढूंढने का तरीका बताता हूँ। तो यहाँ पे आप फ़ायदा देख लिए, आपको ये तो मिल गया, इसका मीनिंग भी आपको मिल गया। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे उसका मतलब भी हिंदी में लिखा हुआ है। इसके बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे उसका एक आपको यहाँ पे उदाहरण भी दिख जाएगा, आपको एग्जाम्पल यहाँ पे इंग्लिश में। तो इतना कुछ dictionary में होता है, तो बहुत सारे यहाँ पे आपको इससे फ़ायदा होने वाला है। अब एक दो और देखते हैं, फिर आपको तो समझ आ जाएगा इससे क्या होने वाला है, कैसे होने वाला है। अब देखते हैं यहाँ पे सेकंड, आप यहाँ पे देख सकते हैं D O M E S T I C. अब आपको आता है पढ़ने तो अच्छी बात है, नहीं आता ये तो डोमेस्टिक लिखा हुआ है, लेकिन यदि आपको नहीं आता तो कैसे ढूंढना है आप समझ गए। सबसे पहले आपको देखना है डी को, तो हम अभी कहाँ पर है, ए वाले में है, तो बिल्कुल आप ज़्यादा पेज ले सकते हैं। ये आगे बी वाला, हमको कोई मतलब नहीं बी वाले में। आप सीधा पलटाएंगे सी, हमें कोई मतलब नहीं सी वाले में। आगे बढ़ाइए, ये भी सी लिखा हुआ है, कोई मतलब नहीं है। आगे बढ़िए, ये भी सी वाला है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर हम आगे बढ़ेंगे, देखिए यहाँ पे आप एक एक नहीं खोज रहे हैं तो बहुत ज़्यादा समय लगेगा। हम यहाँ पे देख रहे हैं डी ओ एम वाला है ना, डी से स्टार्ट हो रहा है। तो सबसे पहले हमें कहाँ पहुँचना है, डी में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले हम पहुँच गए डी वाले में, ठीक है। अब डी आपको मिल गया है तो आप यहाँ पे डी को टिक, फिर डी के बाद आपको ओ खोजना है। तो बिल्कुल आप टिक वगैरह नहीं लगाइए, समझाने के लिए आपको बता रहा हूँ। डी के बाद ओ में चले जाइए, ए लिखा हुआ है, डी के बाद ए, कोई मतलब नहीं। जब तक डी के बाद ओ ना आ जाए आप सीधा थोड़ा सा आगे बढ़ाइए, देखने से समझ आएगा। डी के बाद ई नहीं, ओ तो आगे आता है, थोड़ा ज़्यादा पलटा लीजिए। आई तो आपको पता है कि नहीं, आई तो ओ के पहले ही आता है। फिर आप थोड़ा सा आगे बढ़ सकते हैं यहाँ पे, जब तक कि डी ओ ना आ जाए। तो आप यहाँ पे देखिए, हाँ यहाँ पे डी ओ आ गया। अब आप देखिए डी ओ तो मिल गया, फिर डी ओ के बाद एम लिखा हुआ है और यहाँ पे डी ओ के बाद एस लिखा हुआ है। तो आप ये बताइए कि जो एस है वो एम के पहले आता है कि बाद में आता है? तो एस तो बाद में आता है, तो हमें क्या करना है, इसके पहले देखना है। अब इसके बाद आपको परेशान नहीं होना है कि अरे डी ओ मिल गया अब एम कहाँ है, तो आपको आगे नहीं जाना है। अब आपको ये पता चल गया कि एम तो एस के पहले आता है, तो अब आप इसके क्या करिए, पहले जाइए। तो आपको यहाँ पे देखिए डी ओ एम वाला मिल गया, डी ओ एम। उसके बाद आपको ई खोजना है, तो डी ओ एम के बाद आई, तो यहाँ पे आई दिख रहा है, तो नहीं आई के पहले ई आता है, तो आप ऊपर चले आएंगे। तो आपको देखिए इस प्रकार से यहाँ पर भी सेम मिल गया है, लेकिन यहाँ पे आप देखें थोड़ा सा अंतर है। ये डी ओ एम भी मिल गया, ई भी मिल गया, एस भी मिल गया, टी भी मिल गया, लेकिन उसके बाद क्या मिला, आई भी मिल गया, फिर सी भी मिल गया, यहाँ तक मिल गया। लेकिन यहाँ पे तो आगे और ए टी लिखा हुआ है, तो आप क्या करिए थोड़ा सा और पहले से चले आइए, ये आपको मिल गया। तो इसके आसपास ही होगा, इतना तो आपको पता है। अब आप देखिए ये आपको मिल गया है, तो यहाँ पे आपको मिल गया डोमेस्टिक लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं डोमेस्टिक, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है यहाँ पे लिखा है डोमेस्टिक, है ना, इसे डोमेस्टिक पढ़ते हैं। तो यहाँ पे ओ की मात्रा देखिए हल्का अ जैसे पढ़ते हैं, डोमेस्टिक, ये होता है आपका। अब यहाँ पे देखिए इसका मतलब भी लिखा हुआ है घर परिवार आदि का घरेलू, यानी घर परिवार आदि का जो भी चीज़ होता है, घर परिवार का कुछ भी होता है उसे हम डोमेस्टिक कहते हैं। घरेलू उसे भी डोमेस्टिक कहा जाता है, या फिर अपने देश का उसे भी डोमेस्टिक कहा जाता है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं डोमेस्टिक का उच्चारण भी लिखा हुआ है और यहाँ पे उसका क्या लिखा हुआ है, मीनिंग भी दिया हुआ है, और यहाँ पे और बहुत सारी चीज़ आपको यहाँ पे मिल जाता है उसके साथ। तो ये हो गया आपका। इस प्रकार से एक और ढूंढते हैं, फिर आप तो आसानी से ढूंढ सकते हैं, बाकी को आप ढूंढ के बताएंगे कि इसका मीनिंग क्या होता है, आप कमेंट जरूर करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने डी ओ बताया तो आप डी आई तो आपको मिल जाएगा, डी ओ के बाद आएगा कि डी, डी ओ के बाद आएगा डी आई कि पहले आएगा, आप बताइए। डी के बाद ओ आ रहा है तो डी के बाद आई, इसके बाद आएगा कि पहले आएगा, तो आप ए बी सी डी पढ़ सकते हैं, चाहे तो A B C D F G H I, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं आई पहले आता है ओ से, तो आप सीधा क्या करेंगे इससे पीछे चले जाएंगे। फिर डी आई के बाद आप देखेंगे यहाँ पे डी आई आपको मिल गया, डी आई के बाद आपको एस खोजना है, एस भी मिल गया। उसके बाद आपको क्यू खोजना है, तो डी आई एस के बाद सी लिखा हुआ है तो क्यू तो सी के बाद आता है, तो आप आगे बढ़ जाइए, ऐसे आपको आगे बढ़ जाना है, यही चीज़ आपको ध्यान देना है। उसके बाद आपको कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं होने वाली है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए डी आई एस के बाद क्यू आपको मिल गया, डिसक्वालीफाई, ठीक है, डिसक्वालीफाई यहाँ पे आपको मिल गया। सेम टू सेम आप इसका उच्चारण देख सकते हैं, डिसक्वालीफाई, डिसक्वालीफाई। और इसका आप देख सकते हैं ये क्या है, एक वर्ब है और इसमें आप बहुत सारे चीज़ देख सकते हैं। इसका मीनिंग क्या है, किसी व्यक्ति को किसी कार्य के अयोग्य या अनुपयुक्त ठहराना, यानी आप इस कार्य के लायक नहीं हो, आप डिसक्वालीफाइड होते हो। कोई गाने आया है अच्छा नहीं गा रहा है तो आप बोलेंगे इसके लायक नहीं हो आप, कोई एग्जाम कोई जॉब के लिए आया है उसके अयोग्य है तो आप बोल सकते हैं ये आप इसके अयोग्य हो। तो इस प्रकार से इसका मीनिंग आपको यहाँ पे मिल जाता है, उच्चारण मिल जाता है, मीनिंग। तो ऐसे आप कुछ भी यहाँ पे खोज सकते हो। तो आप यहाँ पे क्या कीजिए, आपको यहाँ पे कुछ मैं दे रहा हूँ, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए। देखिए यहाँ पे और लिखा हुआ है डिसक्वालीफाई तक तो हमने ढूंढ लिया। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो गाइड लिखा हुआ है, नॉमिनेशन लिखा हुआ है, स्लोगन, स्टीम, ट्रेड लिखा हुआ है, वाउंड लिखा हुआ है, जूलॉजी। तो इसका आप डिक्शनरी आपके पास होगा तो बिल्कुल आप ढूंढिए और उसका कमेंट करके बताइए इसका मीनिंग क्या है। तो ये थी आज की क्लास। आप इस प्रकार से बिल्कुल भी ढूंढ सकते हैं आसानी से, ये मिल गया। तो बाकी का आप मुझे कमेंट करेंगे कि इसका उच्चारण कैसे होता है, इसका मीनिंग क्या है। तो आज की वीडियो पसंद आई हो, थोड़ी भी आपको फ़ायदा मिला हो इससे, ज़रूर लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।